हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज हम New Born Baby के लिए बिछौना बनाएँगे, जिसे आप baby blanket भी बोल सकते हो। बिल्कुल कॉटन फैब्रिक से मैं ये बनाऊँगी और इसमें मैंने बीच में क्या डाला है, काफ़ी थिकनेस है इसकी, काफ़ी मोटा भी बना है, ये देखिए। तो ये वीडियो मैं पूरा बताऊँगी, आप वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये मेरे पास एक पुराना ब्लैंकेट है, जो कि baby blanket बच्चों का ही ब्लैंकेट है। हाँ, इसका मैं यूज़ करूँगी। तो इसको मैंने धो के अच्छे से वॉश करके सुखा लिया है। और ये देखिए, एक मेरा सूट मैंने अपना बनाया है, जिसका वीडियो मैंने अपलोड नहीं किया है। तो अपने चैनल पे सूट के वीडियो भी मैं डालती हूँ। इसके साथ मैंने अफ़गानी सलवार बनाई है और ये सिंपल सी कुर्ती है, बाजू पे इस पर डिज़ाइनिंग की है हल्की सी। तो इसी में से जो कपड़ा बचा था ना, उसी का मैं यूज़ करूँगी। और ये जो ब्लैंकेट सॉरी टावल है, इसको मैं कट कर लूँगी। जितना मुझे ये मेरा ये फैब्रिक बचा है ना, पूरे का पूरा ही इतना ही मैं बना लूँगी। तो डबल कपड़ा मैंने लिया है, ये देखिए, इसको मैंने टावल के ऊपर बिछा लिया है। जितना ये कपड़ा है उसी के हिसाब से टावल को मैं कट कर लूँगी। तो ये देखिए, टावल को मैं कट कर ले रही हूँ और दूसरी साइड से भी कट कर लूँगी पूरा बराबर करके। फिर आगे देखते हैं कि कैसे हम इसको स्टिच करेंगे। तो देखिए, कटिंग मैंने कर ली है। अब ये जॉइंट पीस है ना, तो इसको मैं कट कर लूँगी, अलग अलग कर लूँगी। एक पीस को उठा के नीचे वाली साइड रखूँगी, एक ऊपर वाली साइड रख लिया, बीच में हमने टावल रखना है और नीचे दूसरा पीस रखेंगे। तो ऊपर और नीचे सेम फैब्रिक रखेंगे और बीच में टावल डालेंगे। आप यहाँ पे फोम शीट डालना चाहते हो तो फोम शीट भी डाल सकते हो, लेकिन अगर आपके पास कोई पुराना टावल पड़ा है तो वो आपके लिए इसके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चारों साइड से मैंने सिलाई लगा ली है। ये देखिए, बीच में कोई क्विल्टिंग वगैरह हम इसमें नहीं करेंगे। तो यहाँ से हमने आठ या नौ इंच पे एक निशान लगाना है। मैंने तिरछा करके लगा लिया है ताकि दोनों साइड पे निशान लग जाए बराबर से। ये देखिए, यहाँ से भी और दूसरी साइड से भी। ये देखिए, अब तिरछा करके इतना सा हमने जहाँ से निशान लगाया है, इतना ही हमने टावल का ये इतना पीस कट करना है और दो पीस जो हैं हमने कपड़े के लेने हैं। सबसे पहले मैंने कन्नी को कट कर लिया है। ये देखिए, ऐसे करके रखूँगी और तिरछा करके इसको कट कर लूँगी। ये देखिए, इतना सा पीस मैंने कट कर लिया है। अब इसके लिए दो पीस हमें और चाहिए, क्योंकि टावल हम बीच में रखेंगे और ऊपर और नीचे फैब्रिक रखेंगे। तो ये मैंने, ये देखिए, तिरछा करके हमने कट कर लेना है। तो दो पीस मैं कट कर लेती हूँ।
तो ये सूट में से जो मेरा कपड़ा निकला था ना, उसी में से ही ये मैं सारा कपड़ा उसी का ही यूज़ करूँगी, क्योंकि अफ़गानी सलवार बनाई थी तो ये सलवार का फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा था तो काफ़ी सारा कपड़ा बच गया था। अब ये देखिए, स्टिच करके मैंने पाइपिंग भी लगा ली है, कपड़े की पट्टी लगा ली है वाइट कलर की। तो यहाँ पे स्टिच कर दूँगी दोनों साइड से सिलाई लगाकर। तो ये देखिए सिलाई मैंने लगा ली है। अब हमने क्या करना है, ये देखिए ऐसे आएगा ये, बहुत ही प्यारा बनेगा और बिल्कुल स्किन फ्रेंडली है, कॉटन हंड्रेड परसेंट कॉटन है। और जो टावल था वो भी कॉटन का था, हंड्रेड परसेंट टावल जो है कॉटन टावल था ये। तो आपने ये देखिए ऐसे पट्टी लूँगी, दो इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है। उल्टी साइड से लगाते हुए सीधी साइड को टर्न करते हुए ऊपर से टॉप स्टिच लगा दूँगी। तो चारों साइड से ऐसे ही मैं पट्टी लगाकर रेडी कर लेती हूँ। ये देखिए तो ये हमारा रेडी हो गया है। अभी इस पर मैं ना मैं यहाँ पे बो भी लगाऊँगी, जो यहाँ पे ये टोपी सी लगाई है ना हमने, तो इस पर हम बो लगाएँगे, तो मैं बाद में आपको दिखाऊँगी। ये देखो ऐसे आएगा, तो ये बन के हमारा रेडी हो गया है। ये देखो तो कितना आसान है ना बनाने में, आप घर पे बना सकते हैं, मार्केट में भी मिल जाते हैं, लेकिन अगर हम घर पे बनाएंगे तो जैसा मर्जी हम जो है बना सकते हैं, जितने भी बड़े साइज़ का या छोटे या बड़े साइज़ का आप बनाना चाहते हो बना सकते हो। तो काफ़ी थिकनेस भी इसकी काफ़ी अच्छी बनी है। और इसमें से जो कपड़ा बचा था ना, ये देखिए, पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कितना प्यारा ये देख लिए देखिए बना है, आगे से भी और पीछे से सेम हमने फैब्रिक लगाया है। तो अब ये छोटा सा पीस जो टावल का बचा है इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो ये देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इसको इस साइड को ये तिरछा सा कट है ना, तो सीधा मैं कट कर लूँगी। और ये देखिए तिरछे को ऐसे मिलाते हुए सिलाई लगा लूँगी, जिससे हमारा एक सीधा सा पीस जो है रेडी हो जाएगा। सिलाई मैंने लगा ली है, ये देखो बराबर करके अब मैं इसको कट कर लूँगी। ये देखिए ऐसे, और दूसरी साइड से भी। तो ये एक पीस हमारा बन गया। ये देखो थोड़ा सा जोड़ डला है इसमें। साइड से मैं इसको सिलाई लगा लूँगी, दोनों साइड से इसकी करनी है, लेकिन एक साइड से सिलाई लगा लगा लूँ लगा लूँगी इसको, और ऊपर वाली साइड से ऐसे ही रहने दूँगी। तो यहाँ पे पहले मैं सीधी सिलाई लगा लेती हूँ। सिलाई मैंने लगा ली है। अब ना इसमें हम प्लेट्स डालेंगे ऐसे करके और ऊपर से कपड़ा लगा देंगे। तो इतना सा बचा है ये कपड़ा, थोड़ा सा भी कपड़ा मेरा टावल का वेस्ट नहीं हुआ, सारा कपड़ा जो है, सारा कपड़ा मैंने इसका यूज़ किया है, इतना सा भी कपड़ा नहीं बचा है। तो ये देखिए ऐसे करके मैं इसको स्टिच करूँगी और पहले ना हैंग करने के लिए एक लूप बना लूँगी। तो ये जो टावल की करनी थी ना, उसको मैंने हल्का सा उधेड़ के यहाँ से करके ये देखिए ऐसे करके सिलाई लगाकर एक हैंग करने के लिए मैं लूप बना लूँगी। ये देखो ऐसे करके और ऐसे अंदर वाली साइड को रखते हुए यहाँ से सिलाई लगा दूँगी। तीन साइड से सिलाई लगाऊँगी, एक साइड से ओपन रखेंगे। अब इसको सीधा कर लेते हैं। ये देखिए, दूसरी साइड पे भी मैंने सेम ही कपड़ा लगाना था टावल का, लेकिन वो बचा नहीं था तो नीचे वाली साइड मैंने कॉटन का कपड़ा लगा दिया। तो ये देखिए, ऐसे एडजस्ट करते हुए बीच में हमने हल्की हल्की सी चुन्नट डाल के और ऊपर से इसको ये देखिए सिलाई लगा देनी है। और ये हमारा बहुत ही प्यारा एक kitchen towel, किचन में भी आप इसको यूज़ में ला सकते हो या वॉश बेसिन के पास भी आप इसको हैंग करके रख सकते हो। तो ये बन गया हमारा बिल्कुल फ्री में दोनों चीज़ें जो है। तो एक टावल में से हमने एक baby blanket बना लिया और एक थोड़ा सा पीस बचा तो हमने ये देखिए इसका ये टावल बना लिया, जो कि आपके काफ़ी काम आएगा। का हर घर के लिए बहुत ही ज़रूरी रहता है ये। किचन में आप इसको यूज़ कर सकते हो या बाथरूम में जहाँ पे भी आपको अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसको यूज़ में ला सकते हो। तो दो चीज़ें हमने बनाई हैं। तो कैसा लगा आपको ये मेरा ये वीडियो, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना है। ये देखिए पाइपिंग लगा के ये काफ़ी अच्छा बना है और थिकनेस भी इसकी काफ़ी अच्छी आई है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बो लगा दिया है, जिसके साथ कि इसका लुक जो है काफ़ी अच्छा आ गया है। तो ये देखो देखने में भी अच्छा लग रहा है और आपको कैसा लगा आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना।